नमस्कार दोस्तों, मैं एस डॉक्टर संजय सर आपका वेलकम करते हैं Unacademy UPSC Hindi channel पर। तो बच्चों, आज एक नए इतिहास, एक नए अध्याय, एक नए काल की शुरुआत होगी और भारतीय इतिहास का वो पहलू जो अभी तक आपसे अछूता रहा है, जो अभी तक आपको नहीं पढ़ाया गया था, आज हम उस चैप्टर को भी आपको पढ़ाने चल रहे हैं बच्चों। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बड़े ही कंसंट्रेशन के साथ जो है आज की क्लास को अटेंड करेंगे और जितने भी आपकी मित्र मंडली में हैं, जितने भी आपके लोग हैं, जितने भी आपके साथ हैं, सभी लोगों को बच्चों क्लास से जोड़ने की कोशिश करिए और फटाफट जो है लाइक एंड शेयर कर दीजिए। जितने भी आपके ग्रुप्स में हैं, फटाफट जो है लाइक एंड शेयर करिए लोगों को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। और इस क्लास में आज हम चर्चा करेंगे चैल्कोलिथिक कल्चर की, जो अभी तक हमने नहीं पढ़ाया था बच्चों। फटाफट जो है आप लोग लाइक एंड शेयर कर दीजिए। एक बार आप लोग ओके कर दीजिए कि साउंड क्लियर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है वीडियो में। नीतू सिंह, परवेज, मंगेश, चंचल, मोहन कुमार, चलिए बच्चों फटाफट आप लोग लाइक एंड शेयर कर दीजिए। साक्षी, देखिए आज की क्लास में हम चैल्कोलिथिक कल्चर को डिस्कस करेंगे बच्चों। और ये क्लास जो है पिछली, जो हमारा पिछला शेड्यूल था वहाँ पर हमने इसको नहीं पढ़ाया था, ठीक है, लेकिन आज हम चर्चा करेंगे इस क्लास में। और इसी के साथ साथ आपको ये बताना चाहेंगे बच्चों, हमारा एक मॉडर्न history का जो कोर्स है वो अभी प्लस चैनल पर स्टार्ट हो चुका है। और जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं, जिनको लगता है कि नहीं सर के साथ जुड़ना चाहिए, उनका फ्यूचर ब्राइट हो सकता है मेरे साथ जुड़ने से, तो उनको बेहिचक बच्चों सब्सक्रिप्शन लेना चाहिए। सब्सक्रिप्शन लेने का जो तरीका है, ठीक है, वो तरीका ये है कि आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना पड़ता है। Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद बच्चों जो है आपको इसे इंस्टॉल करके प्लस चैनल को सिलेक्ट करना है और प्लस को सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने कोर्स का सिलेक्शन करना है, यानी UPSC CSE जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। और इसके साथ आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे जाना होगा। गेट सब्सक्रिप्शन पे जाने के बाद आपके सब्सक्रिप्शन ओपन होकर आते हैं, जहां पर हर बच्चा ये चाहता है कि एक लंबे समय तक हम अपने गुरु के साथ, अपने एजुकेटर के साथ जुड़े, ताकि वो बेहतर गाइड आपको कर सके, क्योंकि वो चाहेगा कि वो अपने शिष्य को, अपना जो उसका छात्र है वो उसको सफल करना चाहेगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि वह उसकी कमियों से, उसकी कमजोरियों से पूरी तरह वाकिफ हो सके। तो एक लंबा समय, एक लंबा ड्यूरेशन उसको ज़रूरत होती है। लेकिन जब आप शॉर्ट टर्म के कोर्स लेते हैं तो उसमें वो चीज़ें निखर के नहीं आ पाती हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं रिजल्ट भी आपका पुअर होता है। तो हम उम्मीद करेंगे कि आप एक कम से कम वन ईयर या टू ईयर के सब्सक्रिप्शन को प्रीफर करें, ताकि हम आपके साथ एक बेहतर तरीके से वर्क कर सकें। हाँ, फ़ी की जहाँ तक बात है बच्चों, उसमें अगर आपको डिस्काउंट चाहिए, कमी चाहिए, और जैसा कि आप देखेंगे जो लॉन्ग ड्यूरेशन के कोर्सेज हैं उसमें आपको इकोनॉमिकल बेनिफिट भी है। एक लंबे समय तक जो है आप माने देखेंगे तो आपका जो फी है वो कम पड़ेगा, ठीक है। और उसमें और भी अगर आपको छूट चाहिए तो या, ये मेरा रेफरल कोड है एस के वाई लाइव। ये रेफरल कोड अगर आप यूज करते हैं बच्चों तो टेन परसेंट आपको डिस्काउंट हो जाएगा और आपकी फीस जो है वो कम होके थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हो जाएगी।
तो रेफरल कोड यूज करना ना भूलें बच्चों, और जुड़ना नो डाउट आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। बाकी हम आपके लिए यहाँ पर आठ बजे उपस्थित हैं और बाकी हमारी जो क्लासेस हैं बच्चों वो दो पी एम पर होती है प्लस कोर्स पे, और टेन पी एम पर रात को हम एक लेके आए हैं मेंस ओरिएंटेड जो है आपका करंट जो है जो विश्लेषणात्मक होता है, जहां पर हम डीप में जाकर करंट के करंट को पढ़ाते हैं आपको, तो वहां भी आप जुड़कर एक बहुत बड़ा लाभ अपने लिए ले सकते हैं बच्चों। बाकी सब्सक्रिप्शन लेने के बाद तो आपके बेनिफिट्स आपको पता है कि क्या होने वाला है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग बड़ी संख्या में जुड़ेंगे, सब्सक्रिप्शन लेंगे बच्चों। और ये एक सही टाइम भी है, सही ड्यूरेशन भी है आप लोगों को अपने लाइफ को चुनने का, अपने गोल को अचीव करने के लिए जो है अपने लक्ष्य को तय करना या strategy को तय करने का बच्चों। तो आप लोग फटाफट जो है क्लास से जुड़ने की कोशिश करिए ताकि आपके साथ बेहतर तरीके से वर्क किया जा सके, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम आपकी कंटिन्यू करते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया बच्चों कि आज की जो क्लास है वो चैल्कोलिथिक कल्चर पे है। चैल्कोलिथिक कल्चर यानी ताम्रपाषाण काल, ताम्रपाषाण काल का डिस्कशन हम आज करेंगे बच्चों, ठीक है। वेरी गुड, फटाफट आप लोग लाइव हो जाइए। आशीष, पूजा, आप लोग एक बार शेयर कर दो बच्चों अपने ग्रुप्स में जो है, बाकी लोग भी जुड़ जाएं। शीला कुमारी, सोनम, अजय, मयंक वर्मा, अजय महतो, वेरी गुड बच्चों। चलिए सभी को हमारा बहुत सारा प्यार और शुरू करते हैं चैल्कोलिथिक कल्चर। इसी के साथ आपकी क्लास कंटिन्यू होती है। हाँ, कल की क्लास स्पेशल होगी और बहुत ही धमाकेदार होगी। मुझे उम्मीद है कि आप एक बड़ी संख्या में कल की क्लास में प्रेजेंट होंगे और ये होना भी चाहिए, आपका उत्तरदायित्व तो है कि आप बड़ी संख्या में लोगों को लेकर आए बच्चों, क्योंकि ये एक परिवार है हमारा, आपका सहयोग है यहाँ पर और वो होना भी चाहिए। चलिए, ताम्रपाषाण काल, ताम्रपाषाण काल, चैल्कोलिथिक कल्चर यानी ताम्रपाषाण काल, यानी वह काल जिस काल में तांबे का उपयोग भी हो रहा है और पाषाण का उपयोग भी हो रहा है, ठीक है। यानी दोनों धातुओं का, सॉरी दोनों तत्वों का, यानी दोनों चीजों का उपयोग करने वाला जो काल है, यानी ऐसा काल जिसमें तांबे का भी उपयोग किया गया और पाषाण का भी उपयोग किया गया, उस काल को क्या कहते हो आप? ताम्रपाषाण काल कहते हैं। और आप ये भी जानते हैं कि मानव द्वारा उपयोग की गई पहली वस्तु क्या है? तांबा है। मानव द्वारा उपयोग की गई पहली वस्तु बच्चों क्या है? तांबा है। मानव द्वारा उपयोग की गई, मानव द्वारा उपयोग की गई पहली वस्तु क्या है? तांबा है।
पहली वस्तु क्या है? तांबा है। यानी पत्थर के बाद अगर मनुष्य ने किसी धातु का उपयोग किया, ठीक, तो वो धातु कौन सी है? तांबा धातु है, ठीक है। इसके बाद आती है कांसा धातु। तांबे के बाद कौन सी धातु मनुष्य ने उपयोग किया? वो धातु है बच्चों कांसा। और कांसा कैसी धातु है? मिश्रित धातु है। और कांसा बनती है बच्चों तांबा और टीन के मिश्रण से। तांबा एवं टीन के मिश्रण से क्या बनता है? तांबा एवं टीन के मिश्रण से क्या बनता है बच्चों? कांसा बनता है, ठीक। और कांसे धातु का उपयोग जो है इंडस वैली के लोगों ने यानी सिंधु सभ्यता के लोगों ने किया, इसीलिए इंडस वैली को हम क्या कहते हैं? कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं, उसे हम कांस्य संस्कृति कहते हैं। यानी इंडस वैली के लोगों ने चूंकि कांसे की धातु का उपयोग किया, इसीलिए इंडस वैली को कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न जो आपके सामने है बच्चों वो ये है कि सामान्य तौर पर इतिहासकारों ने ताम्रपाषाण काल को इंडस वैली के बाद माना है। कब माना है? इंडस वैली के बाद। यानी जो सांस्कृतिक अनुक्रम है वो कुछ इस तरह से है। देखिए, सांस्कृतिक अनुक्रम का मतलब होता है बच्चों सांस्कृतिक विकास का क्रम, ठीक है, यानी सबसे प्राचीन संस्कृति और उसके बाद की संस्कृति। तो सांस्कृतिक अनुक्रम किस तरह से है? सबसे पहले कौन सी संस्कृति है? सबसे पहले पाषाण काल आया, सॉरी चलिए इसको डिटेल कर देते हैं। पूरा पाषाण काल, सबसे पहला काल कौन सा है? पूरा पाषाण काल है, पैलियोलिथिक एज। सबसे पहला काल आता है बच्चों पूरा पाषाण काल यानी पैलियोलिथिक। उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल यानी मेसोलिथिक, मध्य पाषाण काल आता है। और मध्य पाषाण काल के बाद नवपाषाण काल यानी नियोलिथिक, यानी नवपाषाण काल आता है बच्चों, ठीक है, नवपाषाण काल आता है। और नवपाषाण काल के बाद सीधे क्या आता है? कांस्य काल आता है। कौन सा काल आता है? कांस्य काल, यानी सिंधु सभ्यता आती है। और सिंधु सभ्यता के बाद कौन सी सभ्यता रखी जाती है? ताम्रपाषाण काल, ठीक है। लेकिन ये सही विभाजन नहीं है, ठीक है। सामान्य तौर पर अगर आपसे पूछा जाए तो ये सीक्वेंस है, सबसे सबसे पहले पूरा पाषाण काल, फिर मध्य पाषाण काल, फिर नवपाषाण काल, फिर कांस्य काल, फिर ताम्रपाषाण काल, ठीक है। लेकिन अगर इसको सही से डिफाइन किया जाए, सही से डिफाइन किया जाए बच्चों, तो कहते हैं जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति है वो टेक्निकली अगर देखा जाए, यानी लॉजिकल वे में अगर आप देखें तार्किक तरीके से, तो लॉजिकल वे में कभी भी ताम्रपाषाण काल कांस्य काल के बाद नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? गौर करिए। अगर ताम्रपाषाण काल को आप कांस्य काल के बाद ले जाओगे तो ये टेक्निकली गड़बड़ हो जाएगा। कैसे? तांबा पहली धातु है, क्या बिना तांबे के कांसा बन सकता है? नहीं बन सकता। बिना तांबे के कांसा बन सकता है? नहीं बन सकता बच्चों। इसका मतलब कि तांबा पहले होगा, कांसा बाद में होगा, ठीक। तो ताम्रपाषाण काल पहले होगा, कांस्य काल बाद में होना चाहिए।
होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? टेक्निकली कहा जाता है, यानी तार्किक तौर पर जो क्रम है उसमें पाषाण काल पहले आता है, लॉजिकल वे में पाषाण काल पहले आता है, फिर जो है बच्चों, अब इसी पाषाण काल में तीन भागों में आप ये मान लीजिए तीन भाग, तो नौ पाषाण काल के बाद सीधे कौन आता है? ताम्र पाषाण काल आता है, और ताम्र पाषाण काल के बाद तब आता है कांस्य काल। ताम्र पाषाण काल के बाद कौन आता है बच्चों? कांस्य काल आता है। ठीक, तो ये लॉजिकल यानी तार्किक तौर पर अगर हम बात करें तब ठीक। लेकिन अगर अनुक्रम की बात करें यानी डेट के अनुसार देखें, जो अभी तक अध्ययन हुआ है, जो हमारा रिसर्च वर्क हुआ है बच्चों, रिसर्च वर्क, रिसर्च वर्क के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो ड्यूरेशन है, जो सांस्कृतिक अनुक्रम है, वो यही है कि सबसे पहले पूरा पाषाण काल है, फिर कांस्य काल है, फिर ताम्रपाषाण काल। लेकिन इसको वैज्ञानिक तरीके से अगर डिफाइन किया जाए, यानी वैज्ञानिक तरीके से अगर इसके कालक्रम को निर्धारित किया जाए, तो हम इस तरह के निर्धारित कर सकते हैं। देखिए कैसे, क्योंकि देखिए सामान्य तौर पर जो ताम्रपाषाण कालीन संस्कृतियां हैं उसमें जो नाम आता है पहले उनके नाम की चर्चा कर देते हैं। जैसे गणेश्वर संस्कृति, जैसे आहाड़ संस्कृति, मालवा हो गया, जोरवे संस्कृति हो गया, आपका जो है गिलिंडु संस्कृति हो गया, कायथा हो गया, ये संस्कृतियां आपकी जो है ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां मानी जाती हैं, जो आपके दक्षिण पूर्वी राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश और संयुक्त प्रांत तक के क्षेत्र में क्या है, फैली हुई है। लेकिन इन जो जिन संस्कृतियों का नाम हमने लिया, ये संस्कृतियां, इनमें से कुछ संस्कृतियां जो है वो हड़प्पा सभ्यता से पूर्व की हैं, कुछ सब, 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 कुछ जो है वो हड़प्पा की समकालीन है, कुछ जो है हड़प्पा के बाद की हैं। ओवरऑल अगर हम कहें तो जो ताम्रपाषाण काल है बच्चों, वो आपको 2500 बीसी से 1500 बीसी के बीच दिखता है, जबकि इंडस वैली जो है 3500 से बीसी, सॉरी, जबकि इंडस वैली जो है 2500 से 1700 बीसी मानी गई है। उसमें भी अगर सही तरीके से कहें तो 2350 से 1750 सबसे ऑथेंटिक डेट इंडस वैली की मानी गई है। हालांकि उसके डेट को लेकर कहीं ना कहीं इतिहासकारों में अभी भी कंफ्यूजन बना हुआ है और अलग-अलग इतिहासकारों ने उसकी अलग-अलग डेटें बताई है। लेकिन अगर हम ताम्रपाषाण काल को वैज्ञानिक तरीके से डिफाइन करें तो ताम्रपाषाण काल के कुछ जो संस्कृतियां हैं, कुछ जो स्थल हैं, वो इंडस वैली से भी प्राचीन है, यानी कांस्य युगीन सभ्यता से भी प्राचीन है। कुछ हैं जो इसके समकालीन हैं, कुछ हैं जो कहीं न कहीं हड़प्पा सभ्यता के बाद के हैं। जैसे जोरवे संस्कृति आप देखिए तो 700 ईस्वी तक, 700 बीसी तक है। अब इंडस वैली तो 1750 बीसी में ही समाप्त हो गई, जबकि जोरवे कल्चर जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति है वो आपको कहाँ तक दिखती है, 700 ईस्वी, सॉरी बीसी तक दिखती है। तो इसका मतलब कि बहुत सारे ऐसे ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां हैं जो इंडस वैली के बाद तक हैं। तो इसको ऐसे डिफाइन करिएगा। देखिए एक तरफ आप लिखेंगे ताम्रपाषाण काल, ठीक है, या इसको कहिए ताम्रपाषाणिक संस्कृति, ताम्रपाषाणिक संस्कृति, ताम्रपाषाणिक संस्कृति। देखिए तो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, देखिए पहले पॉइंट में हम रखेंगे हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा माने कांस्ययुगीन संस्कृति, हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा पूर्व ताम्रपाषाणिक संस्कृति, हड़प्पा पूर्व ताम्रपाषाणिक संस्कृति, यानी कौन सी ताम्रपाषाणिक संस्कृति है जो हड़प्पा के पहले की है, ठीक है। तो इसमें दो आती हैं, एक आती है बच्चों सोथी संस्कृति जो बहुत बार पूछा गया है, जो राजस्थान के बीकानेर में पाई जाती है, सोथी संस्कृति और झूकर झाकर संस्कृति, दो संस्कृतियां आती हैं इसमें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये दोनों। सोथी संस्कृति, सोथी संस्कृति जो राजस्थान के बीकानेर में है, कहां पर है? बीकानेर। और दूसरा है बच्चों नंबर दो <clears throat> झूकर झाकर संस्कृति, झूकर झाकर संस्कृति। आपको याद है ये झूकर झाकर संस्कृति जो है आपके चन्हूदड़ो, जो आपके सिंधु सभ्यता का स्थल है, उस पर विकसित हुई है। ये कहां पर है? सिंध में। और चन्हूदड़ो आपको पता है कहां पर है? सिंध क्षेत्र में है। ये दो संस्कृतियां बच्चों हड़प्पा पूर्व ताम्रपाषाणी संस्कृतियों की कैटेगरी में आती हैं, ठीक। यानी ये इनकी जो ड्यूरेशन है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन से पहले है, यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन से प्राचीन है। मेरी बात आप लोग समझ रहे हैं नहीं बच्चों? एक बार आप लोग ओके कर दीजिए, क्या मेरी बात आप लोगों को क्लियर हो रही है? देखिए बच्चों कम से कम लाइक एंड शेयर तो करिए यार, इसमें कोई शर्म नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। अभिमन्यु, रेशमा, मयंक, बेटा आप लोग कम से कम लाइक करते रहो, इतनी मेहनत करते हैं आपके लिए जो है, आप लोग कम से कम लाइक एंड शेयर करिए। देखिए ये समझ में आ रहा है जो बातें मैं कर रहा हूं आप लोगों से? <clears throat> हाँ, तो इसको ऐसे समझना है। तब देखिए इस तरह से अगर आप समझोगे तो आपका जो माइंड है पूरी तरह से एकदम खुल जाएगा, आप चीजों को आसानी से समझ सकोगे, ठीक है। तो ये दो, दो संस्कृतियां ऐसी हैं जो आप अगर स्टेट कमीशन के पेपर उठा के देखोगे तो कम से कम सौ बार पूछी गई है, सौ बार पूछी गई है। और लड़का इस बात को लेकर डाउट में रहता है कि ये संस्कृतियां कब की हैं, हड़प्पा के पहले की हैं, हड़प्पा की समकालीन है, हड़प्पा के बाद की हैं। तो आपको यही जब नहीं पता होता कि ताम्रपाषाण काल का ड्यूरेशन क्या है, ताम्रपाषाण काल को डिफाइन कैसे करोगे, ठीक है, क्योंकि किताबों में भी बड़ा स्पष्ट नहीं लिखा जाता, ठीक, किताब लिखने वाले भी तो बहुत विद्वान तो होते नहीं। तो भाई मैं आज की बात कर रहा हूं बच्चों, मैं ऐसे इतिहासकारों की बात नहीं कर रहा हूं जिनकी ऑथेंटिक किताबें हैं, मैं आज की बात कर रहा हूं क्योंकि आज बहुत ही किताबें मार्केट में कट पेस्ट होके आती हैं। तो कट पेस्ट वाली जो किताबें होती हैं ना, वो कई जगहों की नकल होती है और नकल कभी सटीक नहीं होती है। नकल आपके लिए बेसिक मूल जानकारी नहीं हो सकती है, वो आपको कंफ्यूज करती है। तो सबसे बड़ा कहते हैं ना कि बाजार जो मार्केटाइजेशन इस समय हो रहा है उसमें आपके लिए सबसे बड़ी चुनौती है। परीक्षा पास करना अगर टफ हो गया है आज के समय में तो वो इसलिए भी है क्योंकि मार्केट का जो धुंध है आपके ऊपर, जो पूरा मार्केट का धुंध छाया हुआ है, वहां पर न तो आप सही टीचर का सिलेक्शन कर पाते हो, ना ही सही मैटर का सिलेक्शन कर पाते हो। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके ड्यूरेशन को बढ़ा देती हैं, आपके मार्ग को टफ कर देती हैं। ठीक, तो आइए यहाँ पर हम क्लियर करते हैं हड़प्पा पूर्व ताम्रपाषाणिक संस्कृति। अब दूसरे नंबर पर आप रखिए हड़प्पा समकालीन, हड़प्पा समकालीन। और जितने लोग मेरी बात सुन रहे हैं, कल की क्लास आपके लिए बहुत ही जबरदस्त क्लास होगी। कल सबकी उपस्थिति मस्ट है। तो कौन कौन सी संस्कृति बच्चों हड़प्पा संस्कृति की समकालीन है, यानी एकदम पैरेलल में, पैरेलल माने इनकी डेट और इंडस वैली की डेट दोनों डेटें एकदम बराबर हैं, तो उसमें दो आती, दो क्या तीन ले लीजिए। नंबर एक आहाड़ संस्कृति, नंबर दो गिलुंड, नंबर तीन गणेश्वर। गणेश्वर आप जानते हैं ये तांबे के उपयोग के लिए जाना जाता है। ये तीन ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां आपकी जो है इंडस वैली के समकालीन कैटेगरी में रखी जा सकती हैं, यानी आहाड़ संस्कृति, गिलुंड संस्कृति और गणेश्वर संस्कृति। अब देखिए नंबर तीन दिखाई दे रहा होगा आपको, नंबर तीन हड़प्पोत्तर, हड़प्पोत्तर माने हड़प्पा के बाद, ठीक, हड़प्पोत्तर, हड़प्पोत्तर ताम्रपाषाणिक संस्कृति, हड़प्पोत्तर ताम्रपाषाणिक संस्कृति, ठीक। तो इसमें कौन कौन सी आती हैं? अब इसमें देखिए, इसमें सबसे महत्वपूर्ण ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां हैं जिसमें मालवा, कायथा, एरण, जोरवे ये सब हैं। इसको ऐसे लिख लेते हैं आगे चल के। इसमें आती है नंबर एक मालवा, कायथा, जोरवे, सॉरी एरण ले लीजिए पहले, हम्म, कायथा, एरण और जोरवे, जोरवे, ठीक है। ये एक आप छोड़ दीजिए, ये महाराष्ट्र में है। ये कहाँ पर है बच्चों? महाराष्ट्र में। और ये तीनों आपकी कहाँ है? एमपी में है, ठीक है। इनका पूरा नाम आप लिख सकते हैं, मालवा संस्कृति, कायथा संस्कृति और एरण संस्कृति। और जोरवे, इनाम गांव, ये सब आपको कहाँ मिलेगी? महाराष्ट्र में। तो जरा अब भारत के नक्शे की नज़र से अगर दौड़ाइए, जरा नज़र दौड़ाइए बच्चों, तो सिंध नदी का क्षेत्र लेते हुए, दक्षिण पूर्वी राजस्थान को लेते हुए, मालवा, जो मालवा का जो क्षेत्र है, एमपी मालवा का क्षेत्र है जो बच्चों, वह इन ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों से क्या है? प्रभावित है। और ये संस्कृतियां नगरीय नहीं बल्कि कैसी संस्कृतियां हैं? ये ग्रामीण संस्कृतियां हैं बच्चों। कैसी संस्कृतियां हैं? ग्रामीण संस्कृतियां हैं, ठीक। तो अब मुझे उम्मीद है कि आपको कम से कम इनका जो कैटेगराइजेशन है वो क्लियर हो गया होगा। और अब कैटेगराइजेशन क्लियर हो जाने के बाद अब हम बात चर्चा करेंगे बच्चों, ठीक है, कि किस तरह से जो है ये संस्कृतियां, इनका स्वरूप क्या था। और आज जो डिटेल से हम चर्चा करेंगे उसमें चर्चा करेंगे एक संस्कृति की, और वो संस्कृति आपकी जो है जोरवे होगी बच्चों, ठीक है। जोरवे की चर्चा करेंगे और साथ साथ जो है आपके गिलुंड, आपकी आहार संस्कृति, इनकी चर्चा करेंगे और नेक्स्ट क्लास में बाकी जो है चर्चा की जाएगी, ठीक है। चलिए देखते हैं ताम्रपाषाणिक संस्कृति। ताम्रपाषाणिक संस्कृति, चाल्कोलिथिक कल्चर, ठीक है। ताम्रपाषाणिक संस्कृति, चाल्कोलिथिक कल्चर। देखिए कहते हैं ताम्रपाषाणिक संस्कृति पर किन इतिहासकारों ने रिसर्च वर्क किया है? एक बीबी लाल ने किया है बच्चों, बीबी लाल, इन्होंने बहुत वर्क किया है ताम्रपाषाण काल पर। गार्डन चाइल्ड ने किया है, गार्डन चाइल्ड, और स्टुअर्ट पिगट, स्टुअर्ट पिगट, आपने नाम सुना होगा स्टुअर्ट पिगट का, जिन्होंने हड़प्पा और इंडस और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानियां कहा था, ठीक, स्टुअर्ट पिगट ने ही कहा था, ठीक। इन लोगों ने ताम्रपाषाणी संस्कृति पर डिटेल से रिसर्च वर्क किया है और इन लोगों के द्वारा ही दी गई जानकारियों के आधार पर हम आगे क्या करेंगे, अध्ययन शुरू करेंगे। कहते हैं कि स्टुअर्ट पिगट की एक किताब है बच्चों जिसका नाम है प्री हिस्टोरिक इंडिया, ठीक है। स्टुअर्ट पिगट की किताब का नाम है प्री हिस्टोरिक इंडिया, प्री हिस्टोरिक इंडिया, इसी बुक में इन्होंने ताम्रपाषाण काल की डिटेल से चर्चा किया है, ठीक। और इन्होंने ये बताया है कि इस काल का जो मानव है वो तांबे के साथ-साथ धातुओं का उपयोग भी करता था। इनका ये कहना है कि इस काल का जो मानव है वो तांबे के साथ-साथ धातुओं का भी उपयोग करता है। जबकि गार्डन चाइल्ड जो दूसरे इतिहासकार हैं, उनकी एक किताब का नाम है बच्चों, इनका, इनकी जो बुक है वो बुक है, कहते हैं ना कि what happened in India, sorry what happened in history, इनकी किताब है, जिसमें इन्होंने, जिसमें इन्होंने क्या बताया है, इनकी जो किताब है what happened in history, what happened in history, इस किताब में इन्होंने तांबे की जो धातु है, सबसे पहले इन्होंने ही ये बताया है कि तांबे की धातु का उपयोग किस संस्कृति के लोगों द्वारा किया गया। सबसे पहले इन्होंने ही बताया कि तांबे धातु का उपयोग सबसे पहले ग्रामीण संस्कृति के द्वारा किया गया, फिर इसके बाद जो है नगरीय संस्कृति के द्वारा किया गया। और आप जानते हैं कि नगरीय संस्कृति बच्चों वो इंडस वैली सिविलाइजेशन है और ग्रामीण संस्कृति जो है वो चैल्कोलिथिक यानी ताम्रपाषाणिक संस्कृति है। तो इसका मतलब है कि लॉजिकल दृष्टि से अगर देखा जाए, यानी तर्क के आधार पर देखा जाए, तो जो चैल्कोलिथिक कल्चर है वो ड्यूरेशन में पहले आ जाएगी और जो आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो क्या होगी, बाद में आएगी। किसके आधार पर? गार्डन चाइल्ड के आधार पर, जो इन्होंने बात कही है। ठीक है, चलिए दोनों लोगों की बातें जो भी हैं, यहाँ पर सिर्फ आपको ये याद रखना है कि इन इतिहासकारों के द्वारा दिए गए तथ्यों के आधार पर हम चैल्कोलिथिक कल्चर को पढ़ने चल रहे हैं। ये हमारे रिसोर्सेज हैं, इनके द्वारा ही आर्कियोलॉजिकल रिसोर्स जो पाए गए हैं, जो ज़मीन के नीचे से उत्खनन के द्वारा जो हमें प्राप्त हुए हैं, वो सारे रिसर्च वर्क इन्हीं लोगों के द्वारा किए गए हैं और इन्हीं के द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर हम पाषाण काल को क्या करेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए अब देखिए, कहते हैं ताम्र पाषाण काल उस काल को कहा जाता है जहां पर तांबे की धातु का बहुतायत लोगों ने क्या किया है, उपयोग किया है। लेकिन अगर आपसे कहा जाए बच्चों कि आखिर ताम्र पाषाण काल की जो संस्कृति है उनमें तांबा सबसे अधिक कहाँ के लोगों द्वारा उपयोग किया गया, तो कहाँ के लोगों द्वारा, मध्य पाषाण काल के लोगों के द्वारा। ठीक है, मध्य पाषाण सॉरी मध्य गंगा घाटी के लोगों के द्वारा सबसे अधिक जो है तांबे का उपयोग किया गया। ठीक है, अब देखिए आपकी जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति है, ताम्रपाषाणिक संस्कृति बच्चों ये आपका सिंध प्रांत है, यहां से लेकर ये क्षेत्र आप देख रहे हैं, ये क्षेत्र लेकर ये पूरा क्षेत्र जो है ताम्रपाषाण संस्कृतियों से क्या है, प्रभावित है। लेकिन ऐसा नहीं है, ताम्रपाषाणी संस्कृति आपके पूर्वी भारत यानी पश्चिम बंगाल से भी पाई गई है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि केवल इन्हीं क्षेत्रों में ज़्यादा ये फैली हुई थी। मैंने यहाँ पर सो इसलिए किया क्योंकि जो महत्वपूर्ण संस्कृति आप पढ़ने चल रहे हैं उनका ज़्यादातर जो प्रभाव क्षेत्र है, ज़्यादातर जो विस्तार है वो राजस्थान और दक्षिण, दक्षिण पूर्वी राजस्थान। दक्षिण पूर्वी राजस्थान का मतलब ये क्षेत्र है, ठीक, और आपका ये जो मालवा का क्षेत्र है ये क्षेत्र, ये ज़्यादातर जो है ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों से क्या रहा है, प्रभावित रहा है, ठीक। तो अभी जो हम चर्चा करेंगे वो करने चल रहे हैं बच्चों किसका, गिलुंड और आहाड़ संस्कृति का। तो अभी जो हम चर्चा करेंगे वो गिलुंड, आहाड़ और गणेश्वर की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जो शुरुआत करते हैं वो किसकी करें, गणेश्वर की करते हैं, ठीक है। देखिए देखिए बच्चों, गणेश्वर के साथ साथ एक स्थान और जानिए आप, गुंगेरिया। गुंगेरिया अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अधिक तांबा कहाँ से पाया गया है, तो सबसे अधिक तांबा बच्चों गुंगेरिया से पाया गया है। और ये जो गुंगेरिया है ये आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है। कहते हैं कि चा माने लगभग 80 ऐसी ताम्र निधियां पाई गई हैं। ताम्र निधियों का मतलब होता है जहां तांबा बड़ी मात्रा में क्या हो, उपलब्ध हो। ऐसी 80 ताम्र निधियां पाई गई हैं। उनमें से सबसे बड़ी जो ताम्र निधि है वो गुंगेरिया है। तो यहाँ पर जो मालवा, जो मालवा, सॉरी, जो आहाड़, एरण, ये संस्कृतियां जो थी उनमें गुंगेरिया से तांबे का क्या होता था, प्रवाह था। और जो राजस्थान की संस्कृतियां थी वहां पर गणेश्वर और जो आपकी यहाँ पर एक खान है जो तांबे की, आ, कौन सी खान है, बड़ी फेमस है बच्चों, उसका नाम नहीं याद आ रहा है, सॉरी माफ करिएगा, सॉरी हाँ, खेतड़ी की खान, खेतड़ी की खान। तो खेतड़ी की खान और गणेश्वर दोनों से आपके राजस्थान की ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों तो तांबे का क्या होता था, प्रसार होता था। और गुंगेरिया से जो मालवा क्षेत्र की संस्कृतियां थी यहाँ पर तांबे का क्या होता था, प्रसार किया जाता था। तो चलिए एक एक करके देखते हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे किसकी, गणेश्वर की। कहते हैं गणेश्वर जो स्थल है बच्चों, ये गणेश्वर राजस्थान के जोधपुर का एक स्थल है, ठीक है। गणेश्वर से जो सांस्कृतिक प्रमाण हमको मिले हैं उनसे हमें ताम्रपाषाणिक संस्कृति का एक विस्तार, ताम्रपाषाणिक संस्कृति के बारे में डिटेल जानकारी मिलती है। और ये गणेश्वर जो है ये आपके राजस्थान के जोधपुर में है। कहाँ पर है बच्चों? राजस्थान के जोधपुर में है। किस नदी के तट पर है? सोहन नदी के तट पर है। किस नदी के तट पर है?
सोहन नदी के तट पर है। अब देखिए, आप ये सोहन राजस्थान वाली सोहन मत मान लीजिएगा, इसको यहाँ पर क्षेत्रीय भाषा में हम क्या कहते हैं? साहिबी नदी कहते हैं। क्या कहते हैं? साहिबी नदी। और ज़्यादातर किताबों में यही नदी लिखा हुआ है, लेकिन इसका जो सही नाम है वो सोहन है। ठीक, तो सोहन को न याद करके आप क्या याद रखेंगे? साहिबी को याद रखिए, ज़्यादा है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, क्योंकि सोहन जो है सिंध की सहायक नदी है। ठीक, तो वो सिंध की सहायक नदी है, वो कहाँ पे है? यहाँ पर है, इस क्षेत्र में। ठीक, लेकिन ये गणेश्वर जिस स्थल पर है, जिस नदी पर है, वो नदी कौन है? साहिबी नदी है। कहते हैं गणेश्वर से ही जुड़ा हुआ आपका आहाड़, गिलुंड, ये स्थल है। ठीक, यानी गणेश्वर जो स्थल है जोधपुर का, राजस्थान का, उसी क्षेत्र में आपकी आहाड़, गिलुंड, बालाथल, ये जो स्थल हैं वो ताम्रपाषाणिक स्थल हैं। यानी गणेश्वर जो स्थान है यहीं पर आपकी आहाड़, यहीं पर आपकी गिलुंड, यहीं पर बच्चों आपकी बालाथल, ये जो स्थल हैं ये सारे स्थल जो है ताम्रपाषाणिक हैं जो गणेश्वर में पाए गए हैं। और आहाड़ स्थल से क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रमाण पाए गए हैं, इसलिए इस संस्कृति को हम आहाड़ संस्कृति के नाम से भी कहते हैं। और दूसरी चीज़ कहते हैं जो आहाड़ स्थल है, जो आहाड़ पुरातात्विक स्थल है, ये बनास नदी क्षेत्र पर स्थित है। किस नदी क्षेत्र पर? यानी राजस्थान के, मान लीजिए सपोज करिए ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान है, तो यहाँ पर है ये आहाड़, ठीक, और ये आहाड़ बच्चों किस नदी पर है? बनास नदी पर है। किस नदी पर? बनास नदी पर है। ठीक, इसीलिए इसको हम आहाड़ संस्कृति को हम बनास संस्कृति भी कहते हैं, इसे हम बनास संस्कृति भी कहते हैं। अच्छा, दूसरी चीज ये कि अगर आपसे कहा जाए कि किन दो नदियों के बीच ये पूरे ताम्रपाषाणिक स्थल फैले हुए हैं, खासतौर से राजस्थान में, तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान में जो पूरे ताम्रपाषाणिक स्थल हैं वो दो नदियों के बीच हैं, बनास और बिराच। बनास और बिराच, यानी जो गिलुंड है, गणेश्वर है और बालाथल है और आहाड़ है, ये जो चार पूरा स्थल हैं ये दो नदियों के बीच हैं। किन दो नदियों के बीच? बिराच और बनास नदी के बीच। इन्हीं दोनों नदियों के बीच ये सारे स्थल क्या हैं? फैले हुए हैं। और भौगोलिक रूप से जो इनका क्षेत्रफल है वो किधर है? वो भौगोलिक रूप से क्षेत्रफल दक्षिण पूर्वी राजस्थान का कहा जाता है। ठीक, तो इतना दिमाग में आप रखिए कि इन दो नदियों के बीच जो है ये चारों संस्कृतियां पूरी तरह से क्या है, फैली हुई हैं, जो ताम्रपाषाणी संस्कृतियां हैं, जो ग्रामीण संस्कृतियां हैं, जो खाद्य उत्पादन प्रक्रिया से क्या है, जुड़ी हुई हैं। चलिए अब इनकी विशेषता की थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि क्या इनकी विशेषता है, आहाड़ संस्कृति की विशेषता क्या है, यहाँ से कौन-कौन से प्रमाण पाए गए हैं, उसकी चर्चा हम करेंगे। लेकिन उसके पहले थोड़ी सी हम चर्चा करना चाहेंगे इनकी विशेषताओं पर। क्या विशेषता है बच्चों पहली पहली विशेषता इनकी है बच्चों, संस्कृति का जो स्वरूप है, संस्कृति का स्वरूप ग्रामीण है। कैसा है? ग्रामीण है। संस्कृति का स्वरूप कैसा है बच्चों? ग्रामीण स्वरूप है, ठीक है, ग्रामीण स्वरूप है। नंबर दो, कृषि उत्पाद, कृषि एवं पशुपालन, कृषि एवं पशुपालन पर निर्भर है। कृषि एवं पशुपालन पर क्या है? निर्भर है, ठीक है। नंबर तीन, सामूहिक आवासों का निर्माण है। सामूहिक आवास, सामूहिक आवास का मतलब यहाँ यानी जो बस्तियां हैं वो एक समूह में पाई गई हैं। बस्तियां जो है बच्चों वो कैसी हैं? एक समूह में पाई गई हैं, ठीक है। सामूहिक आवास, सामूहिक आवास का निर्माण, सामूहिक आवास का निर्माण, मकान निर्माण, मकान निर्माण में मिट्टी एवं प्रस्तर का उपयोग यानी पा, पा, सॉरी पत्थर का उपयोग है। लेकिन एक अपवाद है, वो है गिलुंड। गिलुंड से पक्की ईंट के मकान मिले हैं, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि जहां अपवाद होता है, जहां एक्सेप्शन होता है, क्वेश्चन बच्चों वहीं से पूछा जाता है। तो गिलुंड एकमात्र स्थल है जो, जो कि राजस्थान में है, जिसको आप पढ़ने चल रहे हैं। तो गिलुंड से ही केवल हमें क्या मिलता है? पक्की ईंट के बने मकान मिलते हैं। बाकी सारे जो मकान हैं वो मिट्टी और पत्थर के बने हैं, यानी प्रस्तर के बने हैं। अच्छा, सबसे बड़ी चीज बच्चों, अब देखिए, अब हम प्रमाण के बेस पर बात करेंगे। इतनी से आपको समझ में आ गया होगा कि ग्रामीण संस्कृति है, उसी का समावेश है, ऐसा ही स्वरूप दिख रहा है, ठीक है। मृदभांड, मिट्टियों के बर्तनों के उपयोग की परंपरा दिखती है, काले लाल मृदभांड यहाँ से पाए गए हैं, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज कहते हैं समाज में एक, जैसे कहते हैं ना ग्राम पंचायत की जो संकल्पना है, उस तरह की कुछ संकल्पना दिखती है, क्योंकि एक प्रधान का, एक प्रमुख का आवास पाया गया है जो बीच में बना हुआ है, ठीक। उसकी चर्चा भी हम करेंगे कि क्या उसका मतलब है, लेकिन उसके पहले कुछ प्रमाणों की बात करते हैं। जैसे, जैसे एक स्थल लीजिए बालाथल, क्योंकि आपको हम पहले ही बता चुके हैं बच्चों कि जो आर्कियोलॉजिकल, सॉरी, जो आपका पाषाण काल या ताम्र पाषाण काल है, यानी प्रागैतिहास काल जब तक आप पढ़ेंगे तो प्रागैतिहास काल पढ़ने के लिए आपके पास मात्र एक ही रिसोर्स है, वो है क्या?
आर्कियोलॉजिकल रिसोर्सेज। और जब हम, जब भी हम आर्कियोलॉजिकल रिसोर्स की बात करेंगे तो बिना प्रूफ या प्रमाण के आधार के बिना हम कुछ नहीं कहते। जो जो हमें तथ्य मिलते हैं, जो जो हमें प्रूफ मिलते हैं, हम उसी के आधार पर समाज और संस्कृति का क्या करते हैं, विश्लेषण करते हैं। तो बालाथल, बालाथल जो आपके आहाड़ संस्कृति का एक अंग है, जो गिलुंड संस्कृति का एक अंग है, कहते हैं कि बालाथल नामक स्थल से, जिसकी खोज बी एन मिश्रा के द्वारा की गई थी, बालाथल से हमें तांबे की भट्टी मिली है। क्या मिली है? तांबे की भट्टी। अब यहां से देखिए, तांबे की भट्टी मिली है, तांबे की भट्टी और दुर्ग निर्माण, मिट्टी की एक बड़ी दीवार मिली है, एक मिट्टी की मोटी दीवार से घेरा डाला गया है बच्चों, जिसको दुर्ग की संकल्पना दी गई है। अब देखिए, तांबे की अगर भट्टी है तो इसका मतलब हुआ कि इस काल के लोग जो है धातु प्रगलन भी जानते थे, धातु प्रगलन जानते थे। और धातु प्रगलन का उपयोग दो तरीके से किया जाता है या दो उद्देश्य से किया जाता है। एक तो यह कि मिश्रित धातु का निर्माण हो सके, क्योंकि जब तक आप धातु गलाओगे नहीं तब तक मिश्रित धातु जैसे कांसा का निर्माण आप नहीं कर सकते। और दूसरा, जब तक आप धातु को गलाओगे नहीं तब तक निश्चित मनचाहा आकार आप उसे नहीं दे सकते। यानी अगर आपको हथियार बनाना है, औजार बनाना है, तो धातु का प्रगलन आपको पता होना चाहिए। और तांबे की पाई गई भट्टी ये दर्शाती है कि इस काल में तांबे का बहुतायत उपयोग किया जाता था। और यह तांबा, यह तांबा दो स्थानों से आता था बच्चों, एक गणेश्वर और दूसरा खितड़ी की खान। खितड़ी कहाँ पर है? राजस्थान में है। ठीक, इस खितड़ी की खान से तांबे का बहुतायत प्राप्ति यहाँ पर की जाती थी। अच्छा, दूसरी चीज कहते हैं जो बालाथल स्थल है बच्चों, इस बालाथल स्थल से जो है कुष्ठ रोग का सबसे प्राचीनतम प्रमाण मिला है। कुष्ठ रोग आप जानते हैं जो त्वचा रोग के रूप में जाना जाता है, तो कहा जाता है यहीं से, यहीं से बच्चों कुष्ठ रोग, कुष्ठ रोग का प्राचीनतम प्रमाण है, कुष्ठ रोग का प्राचीनतम प्रमाण है। ठीक, और यहीं से आपको योगी की मूर्ति पाई गई है, योगी की मूर्ति पाई गई है। अब इसको कैसे डिफाइन करोगे आप? देखिए, जहां तक गणेश्वर के डेट की बात है, यानी जो गिलुंड संस्कृति हम पढ़ रहे हैं या आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ये आहाड़ संस्कृति बच्चों ये मानी गई है आपकी 2100 से 1599 के बीच। जो आहाड़ संस्कृति है आपकी, आहाड़ संस्कृति यहाँ पर नहीं लिखा हूँ बच्चों, लेकिन आपको बता दे रहा हूँ, जो आहाड़ संस्कृति है इसकी जो डेट इतिहासकारों ने तय किया है वो 2100 बीसी से 1599 बीसी है, ठीक। लेकिन इसी आहाड़ से जुड़ा हुआ जो गणेश्वर है, इसी आहार, आहाड़ से जुड़ा हुआ जो गणेश्वर पुरास्थल है, ये बच्चों आपको 2800 बीसी प्राचीन है। अब आप बताइए इसका मतलब ये इंडस वैली से भी क्या है, प्राचीन है। इंडस वैली की जो डेट एग्जैक्ट मानी गई है वो साढ़े तेईस सौ से साढ़े सत्रह सौ मानी गई है। अब यहाँ पर गणेश्वर और उसी गणेश्वर के क्षेत्र में ये चारों स्थल आते हैं, यानी बालाथल, आहाड़ और गिलुंड, ये सभी स्थल उसी गणेश्वर क्षेत्र में आते हैं। उसी क्षेत्र में ये योगी की मूर्ति मिल रही है और आपके इंडस वैली में मोहनजोदड़ो से योगी की मूर्ति पाई गई है। क्या दोनों में कोई संबंध हो सकता है? बेशक हो सकता है। इसका मतलब है कि कहीं न कहीं योग की जो संकल्पना है वो इंडस वैली या ताम्रपाषाणी संस्कृतियों दोनों का हो सकता है, ठीक है, क्योंकि दोनों संस्कृतियां क्या हैं बच्चों, समकालीन है। दोनों क्या है, समकालीन है, ठीक। आगे चलें, आप देखिए अगला है आहाड़ स्थल। वाटर। अब देखिए, अब हम चर्चा करेंगे आहाड़ संस्कृति की। एक बार आप लोगों से रूबरू हो लें बच्चों। पारसंबा, जोगी बेटा कौन था, अब इसको कैसे बताया जाए कि क्या नाम था उसका, बस इतना जानो कि योगी की मूर्ति थी, ठीक है। चलिए अभी तो आज मैं केवल आपकी पृष्ठभूमि तैयार कर रहा हूं, ठीक है, आज अभी पृष्ठभूमि तैयार कर दे रहा हूं, कल इसको और डिटेल में देखा जाएगा। मुकेश, दीपशिखा, देखो यूपीएससी में अक्सर इस फेज से क्वेश्चन आए थे मेंस में, जब बच्चों हम लोग थे तो वहाँ पर इस फेज को जो है डार्क फेज के नाम से जाना जाता था। तो यहाँ से, और यूपीएससी को आप जहाँ तक जानते होंगे, यूपीएससी हमेशा जो है, जो इतिहास का जो सबसे, अ, नॉन इम्पोर्टेंट सेक्टर होता है, ठीक है, जो बहुत महत्वपूर्ण आपको प्रतीत नहीं होता, वहीं से वो क्वेश्चन बनाता है। वो कभी आपसे ये नहीं पूछेगा कि इंडस वैली के बारे में आप बताओ, वो कभी ये नहीं कहेगा कि वैदिक संस्कृति के बारे में मुख्य चीज़ कभी पूछेगा। वो हमेशा ऐसी चीज़ों को पूछेगा जो बहुत ही कम इंपॉर्टेंट या बहुत ही नॉन इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। और यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेक्शन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, चूंकि अभी हम प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ा रहे हैं, लेकिन मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन माना जाता है, ठीक है। चलिए आहाड़ संस्कृति की चर्चा करते हैं। देखिए आहाड़ संस्कृति, ये कहाँ पर है बच्चों? ये राजस्थान के उदयपुर जिले में है। कहाँ पर है? ये राजस्थान के उदयपुर जिले में है, ठीक। और ये किस नदी पर स्थित है? आहाड़ नदी पर स्थित है। कौन सी नदी है? आहाड़ नदी है, ठीक, जहां पर ये क्या है, स्थित है, ठीक है। तो ये उदयपुर और जोधपुर उदयपुर आप जानते हैं कि दोनों लगे हुए जिले हैं, ठीक। कहते हैं इस आहाड़ संस्कृति की खोज जो है रतन चंद्र अग्रवाल के द्वारा की गई थी बच्चों। किस इतिहासकार के द्वारा खोजा गया था इसे? इसके खोजकर्ता थे रतन चंद्र अग्रवाल। रतन चंद्र अग्रवाल ने इसे क्या किया था? खोजा था, ठीक है। देखिए कहते हैं कि इस आहाड़ संस्कृति को एक नाम और दिया जाता है, इसे हम ताम्बवती संस्कृति भी कहते हैं। सॉरी, इसे आप और क्या कहते हैं? इसे ताम्बवती भी कहा जाता है। ताम्बवती कहते हैं। ये जो ताम्बवती है, ये ताम्बवती क्यों है? ये इसका एक स्थान है, स्थान का जो रीजनल जो नाम है, जो क्षेत्रीय नाम है, वो आघाटपुर है, ठीक है। यहाँ पर तांबा बहुत आयत मात्रा में देखा गया है, तो इसे ताम्बवती नाम दिया गया बच्चों। ये आपके आहाड़ के ही अंतर्गत आता है, या इस तरह से कह सकते हैं कि जो आहाड़ का जो प्राचीन नाम है वो क्या है? ताम्बवती है। आहाड़ का जो प्राचीन नाम है वो क्या है? ताम्बवती है। इस तरह से आप जानिए, प्राचीन नाम इसका ताम्बवती था। अब ये भी कैसी संस्कृति है? ये भी एक ग्रामीण संस्कृति है बच्चों। ये भी कैसी संस्कृति है? ग्रामीण संस्कृति है, ठीक। यहाँ के लोगों में जो धर्म की संकल्पना है, धर्म भी कहीं न कहीं महिला प्रधान था बच्चों। जैसे आप देखिए तो इंडस वैली का जो धर्म है वो मातृसत्तात्मक है, धर्म में महिला की क्या है? प्रधानता है, ठीक। उसी तरह कहीं न कहीं ये संस्कृतियां भी आपके धर्म के मातृसत्तात्मक स्वरूप से क्या थी? प्रभावित थे, क्योंकि यहाँ भी जो है स्त्रियों की पूजा यानी देवी की पूजा के प्रमाण मिलते हैं। और साथ साथ जैसे आपने इंडस वैली में देखा था कि जो बैल है, ठीक, बैल शक्ति का प्रतीक माना जाता था, वृषभ, जबकि गाय का प्रमाण इंडस वैली में नहीं मिला। उसी तरह यहां भी बच्चों बैल जो है शक्ति के प्रतीक के रूप में क्या किया जाता था? पूजा जाता था। एक सेकंड, चलिए बच्चों देखिए, तो यहाँ से क्या-क्या मिला है, ग्रामीण संस्कृति के प्रमाण मिले हैं। तो कैसे, इस तरह कहते हैं यहाँ टेराकोटा के बने हुए बैल मिले हैं। टेराकोटा माने मिट्टी के बने हुए, टेराकोटा के बने बैल पाए गए हैं। इसका मतलब है कि कहीं न कहीं कृषि क्षेत्र में इनका उपयोग होता रहा होगा। दूसरी तरफ यहाँ से लाल काले मृदभांड पाए गए हैं, लाल काले मृदभांड पाए गए हैं। ये अनाज को रखने के पात्र हुआ करते थे बच्चों, और भोजन के लिए भी इन पात्रों का उपयोग किया गया है। ठीक, यानी आप कह सकते हैं कि तांबे के साथ साथ मिट्टी के बर्तनों का उपयोग इन लोगों के द्वारा किया गया है। और यहाँ पर ज़्यादातर लोग तांबे का उपयोग करते थे, लेकिन उसके साथ साथ मिट्टी के काले लाल मृदभांड क्या किए गए हैं, पाए गए हैं। ठीक, दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पर जैसे वहाँ पर हमने आपको बताया था कि तांबा गलाने के प्रमाण, उसी तरह यहाँ भी तांबा गलाने के प्रमाण पाए गए हैं। तो आहाड़ संस्कृति में भी तांबा गलाने की तकनीक का उपयोग करता हुआ देखा गया है, यहाँ पर जो खोजा गया है उससे ये प्रमाण मिला है। ठीक, दूसरी चीज़ कहते हैं यहाँ पर मिट्टी की बनी हुई कुछ आभूषण मिले हैं। यहाँ पर मिट्टी के मिट्टी के अलंकृत आभूषण, अलंकृत माने होता है सजा हुआ, मिट्टी के अलंकृत आभूषण, मिट्टी के अलंकृत आभूषण यानी सौंदर्य बोध, यानी समाज में जो सौंदर्य की संकल्पना है वो भी यहाँ पर देखी गई है। कुछ ऐसे मिट्टी के आभूषण मिले हुए हैं जो अलंकृत किए गए हैं, सजाए गए हैं बच्चों। ठीक है, अच्छा, इसके साथ साथ कहते हैं कि जो आहाड़ संस्कृति है, आहाड़ संस्कृति से एक सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर हमको कुछ ऐसे प्रूफ मिले हैं, कुछ ऐसे लक्षण मिले हैं जिससे यह लगता है कि कहीं न कहीं यहाँ के लोगों का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से या अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति से कोई संबंध था। जैसे कुछ चीज़ें यहाँ पर पाई गई हैं, जैसे एक यूनानी देवता अपोलो का चित्र पाया गया है। अपोलो का एक, सॉरी उसको क्या कहेंगे कि अपोलो का या एक मिट्टी का बना हुआ वो अपोलो देवता पाए गए हैं। और अपोलो जहाँ तक आपको पता है कि यूनान के देवता हुआ करते थे। और अपोलो और यूनानी धूप पात्र, धूप पात्र मतलब होता है जिससे पूजा किया जाता है। दो चीजों का मिलना, देखिए दो चीजें कौन कौन, यूनानी धूप पात्र, यूनानी धूप पात्र और यूनानी अपोलो यूनानी अपोलो देवता की मूर्ति। अब देखिए, अब यहां से आप क्या अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है, यहां से आप क्या अंदाजा लगा सकते हैं। इससे आप ये डायरेक्ट तो नहीं कर सकते कि नहीं दोनों सभ्यताओं का बड़ा गहरा संबंध था, तो ये, ये हो सकता है कि कहीं न कहीं जो व्यापारिक संबंध है उसकी वजह से ऐसा हुआ हो, लेकिन अभी तक जो ये प्रमाण पाया गया है ये उस लेयर से नहीं मिला है, यानी जिस लेयर से ताम्रपाषाणिक संस्कृति खोजी गई है उस लेयर पर नहीं है, उसके ऊपर है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ हम स्पष्ट रूप से ये नहीं कह सकते कि नहीं ताम्रपाषाणिक संस्कृति का यूनानी सभ्यता से संबंध था। हाँ, कहा भी जा सकता है, क्यों? इसलिए क्योंकि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है उसका अपनी समकालीन सभ्यताओं से क्या था, व्यापारिक संबंध था। मिस्र, मेसोपोटामिया की सभ्यताओं से उनके व्यापारिक संबंध विद्यमान थे, ऐसे प्रमाण क्या किए गए हैं, पाए गए हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि ऐसा हो भी सकता है, लेकिन अभी इस पर थोड़ा सा और रिसर्च की क्या है और अध्ययन की जरूरत है, ठीक है। अगला जो स्थल है आहाड़ के बाद सबसे महत्वपूर्ण वो है गिलुंड, ठीक। गिलुंड जो है बच्चों ये भी राजस्थान से ही पाया गया एक पूरा स्थल है और गिलुंड महत्वपूर्ण भी है। महत्वपूर्ण किस लिए है, देखिए कहते हैं जो गिलुंड है, गिलुंड ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में है। कहां पर है? राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में है। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में है। यहां पर ग्रामीण संस्कृति के प्रमाण तो मिलते हैं। यहां पर किस संस्कृति के प्रमाण मिले हैं बच्चों? ग्रामीण संस्कृति के प्रमाण मिले हैं। लेकिन यहाँ के मकान जो है, यहाँ के मकान में पक्की ईंटों का उपयोग हुआ है। यहाँ के मकान में पक्की ईंटों का उपयोग हुआ है। ये यहाँ की सबसे बड़ी विशेषता है, पक्की ईंटों का उपयोग यहाँ के मकानों में क्या किया गया है, किया गया है, ठीक है। तो पक्की ईंटों का उपयोग यहाँ के मकानों में दिखाई देता है। और दूसरी चीज़ कहते हैं कि यहाँ जो, जो गिलुंड है, गिलुंड में कुछ इंडस वैली के लक्षण दिखते हैं। क्या लक्षण दिखता है? हाँ, एक चीज़ जहाँ तक बता आपको भूल गया बताना, ये भी आपको किस नदी पर है? बनास नदी पर है। देखिए बनास नदी क्षेत्र से बाहर नहीं जा सकते, सब बनास और बिराज के बीच ही है। बनास नदी के तट पर ही है यह, ठीक है, बनास नदी के तट पर ही है। अब देखिए दूसरी चीज कहते हैं कि गिलुंड से हमें स्तंभ गर्त के प्रमाण मिले हैं। क्या मिले हैं? स्तंभ गर्त के प्रमाण। स्तंभ गर्त क्या होता है? स्तंभ गर्त का मतलब होता है कि इसका मतलब जो है सारे जो मकान है वो पक्के नहीं थे, सभी मकान पक्के नहीं थे बच्चों। अगर सभी मकान पक्के होते तो स्तंभ गर्त का प्रमाण न मिलता। स्तंभ गर्त का मतलब होता है कि जब आप जो है बम्बूज पर यानी लकड़ियों के ऊपर जब घास फूस के मकानों का आप निर्माण करते हैं तो उसे कहा जाता है स्तंभ गर्त। यानी जैसे मिट्टी में आप जो है डंडे को या बम्बूज को क्या करते हैं, गाड़ते हैं, ठीक। तो वहां पर गाड़ने के बाद जो है, मान लीजिए कोई सभ्यता नष्ट होती है, उसके ऊपर एक लेयर जम जाए तो सब कुछ तो गल जाएगा, लेकिन वो गर्त में जो गड्ढे के अंदर की जो लकड़ियों का पोर्शन होता है, जो डंडे का पोर्शन होता है, वो अपने निशान को छोड़ जाता है, जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर कोई चीज़ मिट्टी के अंदर गाड़ा गया था और उस पर किसी भवन या किसी अवशेष का निर्माण किया गया होगा। ठीक, दूसरी चीज़, इससे यह लगता है कि ये घास फूस के मकानों का निर्माण भी यहाँ पर किया गया है, लेकिन पक्के मकानों के प्रमाण भी यहाँ पर पाए गए हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ पर भंडारण के प्रमाण मिले हैं। भंडारण के प्रमाण, तो भंडारण ये दर्शाता है कि यहाँ का जो उत्पादन है वो अधिशेष से अधिक है। भंडारण का होना अपने आप में ये दर्शाता है कि उत्पादन जो है वो अधिशेष से, सॉरी, वो उपयोग से यानी उपभोग से क्या है, अधिक है, क्योंकि जब उपभोग से अधिक होगा तभी भंडारण होता है। अच्छा, भंडारण का होना उत्पादन की स्थिति को दर्शा रहा है और उत्पादन का अधिक होना कहीं न कहीं इनकी समृद्धि का क्या है, सूचक है। तो ओवरऑल ये कहा जाता है कि जो गिलुंड का क्षेत्र है वो कहीं न कहीं ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों में आर्थिक तौर पर एक मजबूत क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, एक मजबूत संस्कृति का प्रतिबिंब और प्रतीक के रूप में ये दिखाई देता है। ठीक है, तो ये चार स्थल थे जो आपके आहाड़ संस्कृति से जुड़े हुए थे, यानी आहाड़, गिलुंड, गणेश्वर, बालाथल, इन चारों स्थलों की चर्चा बच्चों हमने किया है। हाँ, एक चीज़ अपने दिमाग में आपको बनाए रखना है कि जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति है ये इंडस वैली की समकालीन भी है, पहले की भी है और उत्तरवर्ती भी है, लेकिन इंडस वैली एक नगरीय सभ्यता है जो इसी के समकालीन है। ठीक, और राजस्थान क्षेत्र में आप देखिए तो इंडस वैली भी दिखेगी, कालीबंगा जैसे क्षेत्रों में, और इसी के साथ साथ आपको राजस्थान में ये ग्रामीण संस्कृतियां भी दिख रही हैं। तो जैसे आज वर्तमान समाज में अगर आप देखिए तो नगरीय सभ्यता और ग्रामीण सभ्यता दोनों एक साथ साथ पैरेलल चल रही हैं कि नहीं। आपके भारत देश की सभ्यता में इक्कीसवीं सदी में नगर भी हैं और ग्रामीण संस्कृतियाँ भी हैं, और दोनों में एक सह संबंध भी है। उत्पादन प्रक्रियाएं ग्रामीण क्षेत्रों में होती हैं जिनका कहीं न कहीं शहर की तरफ क्या होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है। उसी तरह जो है आप इस काल की संस्कृतियों को नजरिए से देख सकते हैं कि इंडस वैली जैसी अगर नगरीय सभ्यता का डेवलपमेंट है तो उसमें कहीं न कहीं ताम्रपाषाणिक जैसी ग्रामीण संस्कृतियों का एक अहम योगदान रहा होगा। और जब इंडस वैली का पतन हुआ होगा तो इंडस वैली का पतन होने के बाद पुनः वह अपनी ग्रामीण संस्कृति में क्या हो गया होगा, समावेशित हो गया होगा। क्योंकि सभ्यता के पतन का मतलब होता है विशेषताओं का पतन होना। जैसे इंडस वैली विशेषता, जब इंडस वैली के पतन की बात की जाती है बच्चों, तो इंडस वैली के पतन का मतलब होता है कि उसकी विशेषताओं का पतन हो जाना। जैसे आज की सदी में सपोज करिए, जैसे कोविड नाइन्टीन जैसा एक वायरस इस समय आपके यहाँ या पूरे विश्व में समस्या पैदा किया हुआ है, तो आपकी सभ्यता में अगर मूलभूत परिवर्तन हो जाए सभ्यता में मूलभूत परिवर्तन होने का मतलब है कि जैसे आज का जो रहन सहन है, जो खान पान है, जो आपकी लाइफ स्टाइल है, जो आपका पहनावा है, जो आपके उठने बैठने, जो आपके सांस्कृतिक लक्षण हैं, अगर कोविड नाइन्टीन उन सारी चीज़ों में चेंज करने में सफल रहा तो आने वाले समय में ये कहा जाएगा कि इक्कीसवीं सदी की सभ्यता पतन के कगार पे जा रही है या परिवर्तन की तरफ जा रही है। बात समझ रहे हैं नहीं? तो जब किसी सभ्यता की मूलभूत विशेषताएं समाप्त हो जाती हैं तब कहा जाता है कि उस सभ्यता का पतन हुआ। इंडस वैली के पतन का मतलब है कि उसके बाद जो सभ्यता दिखती है, चाहे वो ताम्रपाषाणिक हो, चाहे वो आपकी जो है इंडस, चाहे वो बच्चों आपकी आ, क्या बोल रहे थे, हाँ, चाहे वैदिक सभ्यता हो, जो ग्रामीण सभ्यता थी, अगर वैदिक भी ग्रामीण सभ्यता की बजाय नगरीय सभ्यता रही होती तो ये कभी नहीं कहा जाता कि इंडस वैली का पतन हो गया। बात समझ रहे हैं नहीं? तो इंडस वैली की जो मूल विशेषताएं थी, यानी नगरों का नियोजन होना, सड़कों का जाल होना, न सॉरी पानी की बेहतर सप्लाई होना, ठीक, और जो टेक्निकल डेवलपमेंट वहाँ पर दिख रहा था, दुर्गों का निर्माण होना, समाज की जो बसावट थी, अर्थव्यवस्था का जो स्वरूप था, व्यापार वाणिज्य का, ये सारी जो विशेषताएं थी वो हमको आपको वैदिक सभ्यता में दिखाई नहीं देती, जिसकी वजह से हम ये कहते हैं कि इंडस वैली का क्या हो गया, पतन हो गया। तो पतन का जो तात्पर्य होता, देखिए नगरों का पतन होना अलग है भाई, मोहनजोदड़ो अगर ध्वस्त हो गया, हड़प्पा हड़प्पा अगर समाप्त हो गया, कालीबंगा ध्वस्त हो गया, तो नगरों का पतन है। सभ्यता का पतन का मतलब होता है कि विशेषताओं का क्षरण हो जाना, विशेषताओं का बदल जाना। तो आज भी आपकी सभ्यता पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है कि क्या आने वाले समय में इक्कीसवीं सदी की सभ्यता परिवर्तन के दौर से जाएगी, गुजरेगी, या अपने में परिवर्तन लाएगी, या पतन की तरफ जाएगी। क्या होगा, इतिहास इसका गवाह होगा, जिसका अभी हमें क्या होगा, इंतजार करना होगा बच्चों। तो आप भी इंतजार करिए और हम भी करते हैं कि आने वाले समय में आपकी सभ्यता का क्या होता है। और कल फिर मिलते हैं नए जोश नए उत्साह के साथ और एक बेहतरीन टॉपिक के साथ। कल हम आप लोगों को यूपीएससी की क्या ज़रूरत है, क्या आपके पास होना चाहिए और किस तरह की आपकी strategy होनी चाहिए, इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करेंगे। क्योंकि कल लक्ष्य की क्लास नहीं होगी बच्चों, वो कल की जो क्लास होगी वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, तो कल सबकी उपस्थिति मस्ट होनी चाहिए, ठीक है। एक बार आप लोग प्रॉमिस कर दीजिए कि कल आप नहीं, आपके साथ कम से कम दो दो चार चार लोग शामिल होंगे, ठीक है। मुकेश जी, दीपशिखा, और जो इसका शेष टॉपिक जो रह गया वो हम कंटिन्यू करेंगे मंडे को, ठीक है। क्योंकि अभी मालवा जोरवे ये सब पढ़ाना है तो कंटिन्यू हो जाएगा बच्चों। और लाइक एंड शेयर कर दीजिए आप लोग जो है, एक बार फटाफट लाइक एंड शेयर कर दीजिए। हाँ अभी, हाँ सीकर जिले में है बेटा, वेरी गुड, सीकर में ही है, मैं भूल गया था बताना, सीकर में ही है, ठीक। इसमें बहुत से लोग तो राजस्थान के ही होंगे, इसमें कुछ बच्चे राजस्थान के होंगे, मंगेश, शीला, शीला तो बिहार से हो आप, आधुनिक मानो, ठीक है, दीपशिखा, क्योंकि हमारे साथ बहुत से बच्चे राजस्थान से जुड़े हुए हैं, तो आप लोगों में भी उम्मीद है कि काफ़ी लोग राजस्थान से होंगे। बहुत ही हिस्टोरिकल बेल्ट है बच्चों। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए अमित कुमार जी, अमित जी ठीक है, ठीक है अमित, चलो ठीक है, थैंक यू, फिर मिलते हैं कल। शुभ रात्रि।